कुछ अच्छा और चटपटा खाने को मन करे और कम सामानों के साथ जल्दी से बन जाए तो इसलिए आज मैं आप सभी के साथ share karne ja रही हूँ सिर्फ kachhe aloo का बहुत ही टेस्टी एंड क्रिस्पी nashta. तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हम यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। आलू को हमने छील लिया है और इसे हमने पानी में रखा है ताकि ये काला ना पड़े। तो अब हम क्या करेंगे ना, इस तरह से ग्रेटर लेंगे और सारे आलू को हम ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर आपको बारीक वाला ग्रेटर से ग्रेट नहीं करना है, इस तरह से बड़े साइज़ का या मीडियम साइज़ का ग्रेटर से ही आपको आलू को ग्रेट करना है। तो सारे आलू को हम इसी तरह से ग्रेट कर लेंगे। तो लीजिए सारे आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, इसे हम दो से तीन पानी अच्छे से धुल लेंगे ताकि इसमें का जितना स्टार्च होगा ना वो निकल जाए। तो इस तरह से हमने दूसरा बाउल ले लिया है, इसमें भी हमने पानी रखा है। अब इस तरह से आलू के लच्छे को हाथों पर लेते हुए इसका सारा पानी निचोड़ लेंगे और इसका सारा पानी निकालने के बाद इसे हम दूसरा बाउल में डालेंगे और इसी तरह से इसका हम दो तीन पानी चेंज कर लेंगे। ये nashta बहुत ही कम सामानों के साथ बहुत ही जल्दी बन जाती हैं। इस नाश्ते को बनाने में कोई भी तामझाम नहीं है। तो इसे दो तीन पानी अच्छे से धुलने के बाद इसमें का सारा पानी हमने निकाल लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू के लच्छे कितने खिले खिले दिख रहे हैं। तो अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच इसमें हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे और एक चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। अब इस नाश्ते को ना क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे चार छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर। आप इसके जगह अरारोट पाउडर भी डाल सकते हैं। और इस नाश्ते में एक अच्छा सा बाइंडिंग है, उसके लिए इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच मैदा। अब ये सारे चीज़ों का अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें बेसिकली बहुत ही कम मसाले जाते हैं, लेकिन ये nashta बहुत ही टेस्टी बनती हैं। कम सामानों से और झटपट बहुत ही जल्दी ये nashta बन के तैयार हो जाती है फ्रेंड्स। तो सारे चीज़ों को हमने यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम दो तीन मिनट के ढक के इसी तरह से छोड़ देंगे। और यहाँ पर देखिए इसे रखे हुए तीन चार मिनट हो गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं नमक ने अपना पानी छोड़ दिया है और ये इस तरह से डो के फॉर्म में आ गया है, ये आप देख सकते हैं। तो अब इसका हम बॉल्स तैयार करेंगे। तो इसमें से इस तरह से थोड़ा सा पोषण लेंगे और इस तरह से हाथों पर लेते हुए इसका एक्स्ट्रा जो पानी है इसमें का निचोड़ लेंगे, इस तरह से देखें। और इस तरह से इसका सारा पानी निचोड़ते हुए इसका हम बॉल्स तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने स्टार्टिंग में इसीलिए नमक डाला था जिसकी वजह से आलू के लच्छे पानी छोड़ देते हैं और ये नरम हो जाते हैं, जिससे कि इसका बॉल्स बनाने में आसानी हो जाती है। आप देख सकते हैं कितने आसानी से इसका बॉल्स तैयार हो रहे हैं। तो इस तरह से इसमें से एक एक चम्मच पोषण लीजिए और इसका बॉल्स तैयार कर लीजिए, जिससे कि इसका सारा बॉल्स एक बराबर बनेंगे। तो इसी तरह से इसका सारा बॉल्स तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए हमने यहाँ पर इतने सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर इसे फ्राई करने के लिए मैंने तेल को गर्म कर लिया है। अब इसमें हम nashta डालेंगे। तो एक बार में कढ़ाई में जितना स्पेस है उतना ही इसमें हम nashta डाल देंगे। अब nashta डालने के बाद गैस का फ्लेम लो मीडियम कर देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे, जिससे कि ये nashta जो है ना अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। और जब ये nashta अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे एक दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे, जिससे कि ये nashta ऊपर से भी अच्छे से क्रिस्प हो जाए।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं nasta कितने अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को Like Share ज़रूर से कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए nasta हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है, अब इसे हम निकाल लेंगे। तो इस नाश्ते को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये nasta बच्चे और बड़े सभी को पसंद आएगी और इसे बनाना भी बहुत आसान है। और यहाँ पर आप सुन सकते हैं इसकी आवाज़ कितनी क्रिस्प बनी है। तो इस नाश्ते को आप अपने मनपसंद केचप या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो इस नाश्ते को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, कम टाइम में और कम सामानों के साथ ये nasta बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी share करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसी नई और आसान सी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.